हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम। कैसे हैं आप सब? ये देखिए, आज हम ये बॉर्डर बनाएंगे और ज़्यादातर देखिए दोस्तों हम सीधा उल्टे का बॉर्डर बनाते हैं, तो कभी-कभी हमें इस तरह से चेंज करके बॉर्डर बनाना चाहिए स्वेटर में। और आज हम ये बॉर्डर बनाएंगे, कैसे बनाना है इसको ये तरीका भी बताऊंगी मैं। और ये एक गर्ल्स Top बना रही हूँ मैं, बंद गले का, गोल गले का, तो ये स्टेप बाय स्टेप शेयर करूँगी आपके साथ। कई कमेंट थे Top के, बंद स्वेटर के इस तरह से, तो वो मैं आगे बताऊंगी। आज हम ये बार्डर डिज़ाइन बताएंगे। और ये बॉर्डर जो है ये दो और एक, दो फंदे सीधे हैं एक उल्टा, इस हिसाब से फंदे ले रखे हैं तीन तीन के मल्टीपल में। मैंने यहाँ एक उल्टा किया है, दो भी कर सकते हैं। बैक साइड से ये इस तरीके से दिखता है, ये देखिए बैक साइड में एक सीधा है, दो उल्टे हैं, और इधर से दो सीधे हैं, एक उल्टा है। आप दो, दोनों तरफ से दो सीधे दो उल्टे भी कर सकते हैं, वो थोड़ा सा अपने ऊपर है, डिपेंड कैसे आपको चाहिए। और ये लेडीज और जेंट्स दोनों के स्वेटर में बना सकते हैं, बच्चों के स्वेटर में बहुत सुंदर लगने वाला बॉर्डर है, थोड़ा सा अलग लगेगा बना, बनाने के बाद। और अब हम बनाएंगे इस, ये देखिए बना, बॉर्डर बनाने के लिए मैंने थोड़े से फंदे डाले हैं, इसमें बताऊंगी मैं। ये जो बॉर्डर है इसमें थोड़ा सा फंदा लेने का तरीका अलग है हमारा, कैसे फंदा लेना है। ये देखिए एक फंदा मैंने उतार लिया साइड में, अब ये धागा पीछे करूँगी। अब ये जो सीधा फंदा है, इस सीधे फंदे को हमें ऐसे नहीं लेना, इसको हमें ऐसे लेना है नीचे से। और ये जो धागा हम इस पे चलाएंगे ये ऐसे लेना है, कहीं सीधा हम बनाते तो ऐसे धागा लेते हैं, ये हम ऐसे धागा लेंगे। अब एक उल्टा और दो सीधे, दो सीधे ऐसे ले लिए। उल्टा जो फंदा लेंगे हम ऐसे लेंगे जैसे हम हमेशा बनाते हैं नॉर्मल। अब ये जो बॉर्डर है ये देखिए, इसमें हम नीचे से फंदा लेंगे सिलाई में और धागा इस तरीके से चलाएंगे। पहली सिलाई होगी बॉर्डर की ये इस तरीके से। एक बार आप अपने हिसाब से देख लें कैसे मैं सिलाई में फंदा लेके धागा ऊपर से इसमें कैसे चलाना है। अगर गलती से हमने धागा ऐसे चलाने की बजाय ऐसे चला दिया तो वहीं से बॉर्डर बिगड़ जाएगा। ये ऐसे ही फंदा लेना है इस बॉर्डर के लिए।
ये देखिए फंदा फिर हम पीछे ले जाके ये ऐसे सीधे बनाएंगे। और डिजाइन की ये पहली सिलाई हो गई बार्डर डिजाइन की। और एक ये फंदा लास्ट में हमेशा इस बार्डर में फंदे उल्टे ही रखें, इधर भी एक उल्टा रखें, इधर भी। अब डिजाइन की उल्टी सिलाई कैसे होगी बार्डर की, ये देखिए इधर से सीधा फंदा आएगा तो इधर से जो सीधा सिंगल एक फंदा, दो उल्टे आएंगे, इधर एक सीधा आएगा। तो जो सीधा फंदा आएगा वो हमें इधर से भी ऐसे ही लेना है, उल्टी सिलाई से ऐसे लेंगे। और फिर इधर जो उधर सीधे बनाए थे हमने, इधर ये उल्टे आएंगे तो ये हमें उल्टे ऐसे बनाने हैं, जैसे नॉर्मली उल्टा फंदा हम बनाते हैं वैसे ही बनाना है। और जो सीधा फंदा आएगा वो हमें ऐसे नीचे से फंदा लेके और ऐसे बनाना है। सीधा फंदा दोनों साइड से हमें एक ही तरह से बनाना है और उल्टा भी एक तरह से नॉर्मल जैसे हम बुनाई करते हैं उसी तरीके से। सीधा जब आएगा, सीधी सिलाई में आए या उल्टी में, फंदा हम ऐसे ही घुमाएंगे। उल्टी सिलाई हम ऐसे ही बनाते हुए कंप्लीट करेंगे पूरी। दो फंदे इधर से उल्टे होंगे और सीधा फंदा ऐसे ही लेना होगा। ये देखिए डिजाइन की एक सीधी हो गई, एक उल्टी। फिर से सीधी सिलाई आएगी, जैसे हमने पहली सिलाई सीधी बनाई थी वैसे ही फिर हमें वही रिपीट करना है। एक बार और बता देती हूँ। ये देखिए ये दो फंदे सीधे हैं तो इनको हमें ऐसे धागा लेना होगा सीधा और ऐसे इस पे ये चलाना होगा, तो पूरा बॉर्डर हमारा इसी तरीके से बनेगा। उल्टा जो फंदा आएगा वो सी-, सिंपल बनेगा जैसे हम बनाते हैं दोनों साइड से। जो सीधा फंदा आएगा उल्टा भी और सीधा भी, तो उसमें हमें धागा इस तरीके से ही चलाना है।
ये देखिए, पूरी सिलाई हमने जो तीसरी सिलाई थी हमारी बॉर्डर की, वो ऐसे बनाते हुए कंप्लीट कर ली। अब डिज़ाइन की, बॉर्डर की जो चौथी सिलाई आएगी वो उल्टी, वो भी सेम जैसे हमने सेकंड सिलाई बनाई थी उल्टी वैसे ही बनेगी। इधर जो दो उल्टे आएँगे वो सिंपल जैसे हम उल्टा बनाते हैं वैसे ही बनाने हैं, और जो सीधा फंदा इधर आएगा उसको हमें ऐसे बनाना है। दो उल्टे, एक सीधा। ये फंदा लेने का और धागा चलाने का इस ही हमें ध्यान रखना है। जब सीधा फंदा आएगा, इधर आए या इधर, हमें इस तरीके से नीचे से फंदा लेना है और ऐसे फंदा चलाना है। ये देखिए, अब इसी तरीके से हमें आगे तक ऊपर तक रिपीट करते हुए जाना है। ये देखिए, अभी मैं दो चार सिलाई और बना के फिर दिखाती हूँ आपको। सेम ऐसे ही रिपीट करना है हमें। उल्टा फंदा बनाएंगे, फिर धागा पीछे करेंगे और जो दो फंदे इधर सीधी साइड से बॉर्डर के आएंगे उनको नीचे से लेंगे और धागा ऐसे चलाएंगे। ये देखिए कितना सुंदर बॉर्डर आता है इस ये बन के, और जब ये पूरा स्वेटर बन के तैयार होता है इस बॉर्डर का, बहुत ही सुंदर लगता है। ये देखिए, सीधी सिलाई से ऐसे है ये और उल्टी साइड से ये ऐसे है। कैसा लगा आपको बार्डर डिज़ाइन और मेरा बताने का तरीका, आप मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना। ये देखिए कितना सुंदर डिज़ाइन है।